गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग स्टैंडर्ड सिक्स हिंदी व्याकरण परिचय चैप्टर फिफ्टीन काल के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे कि काल क्या होता है। क्रिया के जिस रूप से कार्य करने या होने के समय का ज्ञान होता है, उसे काल कहते हैं। अर्थात क्रिया के उस रूपांतर को काल कहते हैं। काल की परिभाषा है, क्रिया के होने या करने के समय को काल कहते हैं। जैसे कि पिताजी दफ्तर गए थे, मैं विद्यालय जा रहा हूँ, माँ बाजार जाएगी। ऊपर जो दिया गया है ये वाक्य सब, उसमें से क्या है? पिताजी दफ्तर गए थे, कब गए थे? पहले। तो ये क्या बता रहा है? बीता हुआ समय को बता रहा है। मैं विद्यालय जा रहा हूँ, कब जा रहा हूँ? चल रहे समय में। तो ये क्या बता रहा है? वर्तमान काल को बता रहा है। माँ बाजार जाएगी, कब जाएगी? बाद में। तो ये क्या बता रहा है? आने वाले समय में। तो इन वाक्यों से यह पता चलता है कि क्रिया अलग-अलग समय में हुई है, कुछ बीते हुए समय में, कुछ चल रहे समय में और कुछ आने वाले समय में होगी। तो अब हम जानेंगे काल के भेद के बारे में। काल के तीन भेद होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल। तो सबसे पहले जानेंगे भूतकाल के बारे में कि भूतकाल क्या होता है। क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय का बोध हो उसे भूतकाल कहते हैं। भूतकाल को पहचानने के लिए वाक्य के अंत में था, थे, थी आदि आते हैं। अब हम जानेंगे भूतकाल की परिभाषा के बारे में। क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का पता चले उसे भूतकाल कहते हैं। जैसे कि राम ने खाना खाया, राम ने रावण को मारा, ये सब क्या बता रहा है? भूतकाल को बता रहा है। अब हम जानेंगे भूतकाल के भेद के बारे में। भूतकाल के छह भेद होते हैं: सामान्य भूत, आसन्न भूत, पूर्ण भूत, अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत, हेतु हेतु मत भूत। तो सबसे पहले हम जानेंगे सामान्य भूत क्या होता है।
क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय का निश्चित ज्ञान न हो, उसे सामान्य भूत कहते हैं। लेकिन सामान्य भूत में था, थी का प्रयोग नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर क्रिया का निश्चित ज्ञान नहीं होता है। अब हम जानेंगे सामान्य भूत की परिभाषा के बारे में। क्रिया के जिस रूप से कार्य का सामान्य रूप में भूतकाल में होने का पता चले, उसे सामान्य भूत कहते हैं। जैसे वह चला गया, राम ने खाना खाया, इन वाक्यों में आए, चला गया, खाया क्रिया रूपों से भूतकाल की सामान्य अवस्था का ज्ञान होता है। क्रिया की पूर्णता या अपूर्णता की कोई विशेष सूचना नहीं मिलती है तो उसे हम लोग सामान्य भूत कहते हैं। अब हम जानेंगे आसन्न भूत के बारे में। आसन का अर्थ है निकट, यानी कि क्रिया के जिस रूप से क्रिया के व्यापार का समय आसन ही समाप्त समझा जाए, उसे आसन्न भूत कहते हैं। जैसे कि अंकुर बिहार से लौटा है, मैं खाना खा चुका हूँ। अब हम जानेंगे आसन्न भूत की परिभाषा के बारे में। जिस काल से यह ज्ञात होता है कि क्रिया कुछ ही देर पहले समाप्त हुई है, उसे आसन्न भूत कहते हैं। जैसे उसने खाया है, वह गया है। इन वाक्यों में क्या है? खाया है और गया है से ज्ञात होता है कि क्रिया कुछ ही देर पहले समाप्त हुई है, यानी कि जो क्रिया कुछ ही देर पहले समाप्त हुई है उसे आसन्न भूत कहते हैं। अब है पूर्णभूत। पूर्णभूत किसे कहते हैं? क्रिया के जिस रूप से बीते समय में कार्य समाप्ति का पूर्ण बोध होता है उसे पूर्णभूत कहते हैं। पूर्णभूत की परिभाषा है, जिस काल से यह ज्ञात हो कि क्रिया बहुत पहले समाप्त हो गई उसे पूर्णभूत कहते हैं। जैसे वह गया था, राम आया था, इन वाक्यों से मालूम होता है कि आने और जाने की क्रिया बहुत पहले समाप्त हो चुकी है, अतः गया था और आया था पूर्णभूत की क्रिया के रूप है। अब हम जानेंगे अपूर्णभूत के बारे में। क्रिया के जिस रूप से यह जाना जाए कि क्रिया भूतकाल में हो रही थी लेकिन उसकी समाप्ति का पता न चले, उसे अपूर्णभूत कहते हैं। अपूर्णभूत की परिभाषा है, जिस काल से यह पता चलता है कि क्रिया भूतकाल में प्रारंभ हुई परंतु उसकी पूर्णता की सूचना न मिले, उसे अपूर्णभूत कहते हैं। जैसे वह सो रहा था, वह पढ़ रहा था, इन दोनों वाक्यों में सो रहा था और पढ़ रहा था से ज्ञात होता है कि कार्य पहले आरंभ हो गया है परंतु उसकी पूर्णता की सूचना नहीं मिल रही है, अतः इन्हें अपूर्णभूत मानेंगे।
अब हम जानेंगे संदिग्ध भूत के बारे में। क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय में कार्य के पूर्ण होने या न होने का संदेह होता है, उसे संदिग्ध भूत कहते हैं। संदिग्ध भूत की परिभाषा है, जिस काल से भूतकाल में क्रिया के होने में संदेह मालूम पड़े, उसे संदिग्ध भूत कहते हैं। जैसे वह गया होगा, तुमने खाया होगा, इन वाक्यों में गया होगा और खाया होगा से जाना और खाना क्रिया के भूतकाल में होने में संदेह मालूम पड़ता है, अतः यह संदिग्ध भूत है। अब हम जानेंगे हेतु हेतुमत भूत के बारे में। क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया भूतकाल में होने वाली थी, परंतु किसी कारणवश नहीं हो सकी, उसे हेतु हेतुमत भूतकाल कहते हैं। हेतु हेतुमत भूत की परिभाषा है, क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि कोई हेतु या कारण होता तो क्रिया भूतकाल में हुई होती, उसे हेतु हेतुमत भूत कहते हैं। जैसे तुम पढ़ते तो पास होते, वह आता तो मैं जाता। यहाँ पास होना और जाना क्रिया के भूतकाल में न हो पाने की सूचना मिलती है, क्योंकि उनके कारण क्रमशः पढ़ना और आना उपस्थित नहीं हो सके। तो बच्चों, आज हम लोग काल, काल के तीन भेद और भूतकाल के छह भेदों के बारे में जानकारी प्राप्त किए। अगली कक्षा में हम लोग वर्तमान काल और भविष्यत काल के भेदों के बारे में वर्णना करेंगे। धन्यवाद।